श्लोक सोलह से अठारह। अनंतविजयं राजा कुंतीपुत्रो युधिष्ठिरः नकुलः सहदेवश्च सुघोषमणिपुष्पको काशश्च परमेश्वासः शिखण्डी च महारथः धृष्टद्युम्नो विराटश्च सात्यकिश्चापराजितः। द्रुपदो द्रौपदेयाश्च सर्वशः पृथिवीपते सौभद्रश्च महाबाहुः शंखान् दध्मुः पृथक पृथक। कुंती के पुत्र राजा युधिष्ठिर ने अपना शंख अनंत विजय बजाया और नकुल और सहदेव ने सुघोष और मणिपुष्पक शंख बजाया। महान धनुर्धर काशीराज, महान योद्धा शिखंड, धृष्टद्युम्न, विराट, अजेय सात्यकी, द्रुपद, द्रौपदी के पुत्र और अन्य, हे राजन, जैसे सुभद्रा के महाबाहु पुत्र, सभी ने अपने अपने शंख बजाए। तात्पर्य संजय ने राजा धृतराष्ट्र को बहुत चतुराई से सूचित किया कि पांडु के पुत्रों को धोखा देने और अपने पुत्रों को राज्य की गद्दी पर बैठाने की उनकी मूर्खतापूर्ण नीति बहुत प्रशंसनीय नहीं थी। संकेतों ने पहले ही स्पष्ट संकेत दे दिया था कि उस महान युद्ध में पूरा कुरु वंश मारा जाएगा। भीष्म पितामह से शुरू होकर अभिमन्यु जैसे पौत्र और अन्य लोगों तक जिनमें दुनिया के कई राज्यों के राजा भी शामिल थे, सभी वहां मौजूद थे और सभी का विनाश हो गया। यह सारी विपत्ति राजा धृतराष्ट्र के कारण थी, क्योंकि उन्होंने अपने पुत्रों द्वारा अपनाई गई नीति को प्रोत्साहित किया था।